नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. नीतीश नहीं तो कौन? वैसे तो पिछले पंद्रह वर्ष से बिहार की सत्ता की कुर्सी पर nitish kumar ही बैठे हैं और जिस तरह से कोरोना काल में भी उनकी पार्टी चुनाव के लिए आतुर दिख रही है, उसे देखकर तो यही प्रतीत होता है कि छह बार बिहार के मुख्यमंत्री की शपथ ले चुके nitish kumar खुद को सपने में सातवीं बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेते हुए देख रहे हैं। लेकिन याद कीजिए, याद कीजिए कि कन्हैया कुमार की जनगण मन यात्रा, राजद नेता तेजस्वी यादव की बेरोजगारी हटाओ यात्रा के साथ ही PrashantKishor की बिहार में एंट्री और फिर 8 मार्च को पुष्पम प्रिया का भौकाल और उसके बाद बिहार में कोरोना काल और फिर बाढ़ के हाहाकार ने जरूर ही उनके सपनों को तगड़ा झटका दिया होगा। लेकिन इसके बावजूद भी बीजेपी के सहयोग से बिहार की सत्ता पर काबिज nitish kumar को ऐसा लगता है कि बिहार के मुख्यमंत्री के रेस में उनका पलड़ा अभी भी सब पर भारी है। अब यह सवाल उठता है कि आखिर क्यों, आखिर क्यों एंटी इनकम्बेंसी, लगातार बढ़ रही बेरोजगारी, बदहाल शिक्षा व्यवस्था, बदहाल स्वास्थ्य व्यवस्था, कोरोना लॉकडाउन में सबसे ज्यादा कोई रोजी रोटी के लिए तरसा तो वो बिहार के मजदूर थे। हर साल आने वाले बाढ़ का पंद्रह साल की सत्ता पर काबिज रहने के बावजूद nitish kumar कोई अब तक निदान नहीं निकाल पाए। इसके अलावे अन्य कई समस्याओं के बावजूद आखिर क्यों बिहार में nitish kumar अब भी मुख्यमंत्री चेहरे की रेस में सबसे आगे नजर आ रहे हैं। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि सवाल का जवाब भी एक सवाल ही है कि नीतीश नहीं तो कौन। बिहार में नेताओं की कमी नहीं है। विपक्ष में युवा नेता के तौर पर तेजस्वी यादव हैं तो दूसरी तरफ बिहार की राजनीति में उभरते सितारे कन्हैया कुमार हैं। इनके अलावे रालोसपा के मुखिया उपेंद्र कुशवाहा भी मन ही मन nitish kumar की बराबरी करने की हसरत पाले हुए हैं। राजनीति के मार्केट में एक नया नाम पुष्पम प्रिया भी आया हुआ है। देखना है कि कब तक टिकता है। बीजेपी में भी कई नेता हैं जो समय समय पर nitish kumar को किसी ना किसी बहाने कोसते रहते हैं, लेकिन बात जब मुख्यमंत्री की होती है तो बीजेपी का केंद्रीय नेतृत्व nitish kumar को एनडीए के चेहरे के तौर पर प्रोजेक्ट करने से पीछे नहीं हटता, क्योंकि उन्हें भी मालूम है कि नीतीश नहीं तो कौन। राजद नेता तेजस्वी यादव को लालू यादव का उत्तराधिकारी के तौर पर देखा जा रहा है। माना जा रहा है कि विपक्षी महागठबंधन से वही बिहार के अगले मुख्यमंत्री के उम्मीदवार होंगे। मानना क्या है, यह तो सच्चाई है। लेकिन क्या विकास पुरुष कहे जाने वाले nitish kumar का विकल्प बन पाना बिहार में अब इतना आसान है? और क्या बिहार की जनता की नजरों से राजद के समय का जंगल राज जैसा कि कहा जाता है ओझल हो पाया है? ये दो महत्वपूर्ण बुनियादी सवाल हैं जो बिहार विधानसभा 2020 के चुनाव में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला है। हालांकि इसमें कोई शक नहीं है कि nitish kumar अपनी जिस विकासवादी छवि के लिए जाने जाते थे, वह अब लगभग धूमिल होती दिखाई दे रही है। बिहार में पिछले कुछ साल में अपराध का ग्राफ भी बढ़ा है। कोरोना ने तो जैसे बिहार की कमर ही तोड़ दी है। रोज काम करके अपने और अपने परिवार का पेट पालने वालों का भी काम बंद हो चुका है। नीतीश सरकार का इनसे कोई वास्ता नहीं है, सरकार ने इन्हें अपने हाल पर छोड़ दिया है। ऑफिस में काम करने वाले और प्राइवेट स्कूलों में पढ़ाने वाले शिक्षक भी सभी लॉकडाउन की मार झेल रहे हैं। कई महीनों से उन्हें कोई सैलरी नहीं मिली है, लेकिन नीतीश सरकार किसी से भेदभाव नहीं करती, ये बात जरूर है, क्योंकि मजदूरों की तरह इस सरकार का इनसे भी कोई वास्ता नहीं है, चाहे वो ऑफिस वाले हों या शिक्षक हो, इनको भी सरकार ने अपने हाल पर छोड़ दिया है। पर सवाल अब भी यही उठता है कि क्या विपक्ष उस भीड़ को वोट में बदल पाएगा? क्या बिहार की जनता नीतीश से आगे सोचने के लिए तैयार हो पाई है? यही वो सवाल है जो हमें यह पूछने पर मजबूर कर दे रहा है कि nitish नहीं तो कौन? आप जवाब जरूर दें कमेंट बॉक्स में, ताकि हम समझ सकें कि जनता की पसंद अब किस तरफ जा रही है। अगले महीने सितंबर में चुनाव की घोषणा भी होनी है। देखना है कि कोरोना काल में बिहार सरकार और चुनाव आयोग चुनाव के लिए कितने आतुर हैं। हालांकि चुनाव होता तो नजर आ रहा है। तो कमेंट जरूर करिए, nitish नहीं तो कौन। धन्यवाद।